आप सभी को मेरा नमस्कार। आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि post office SCSS scheme में 42,30,000 मिलेंगे, मात्र इतने लाख करें जमा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। भारतीय डाकघर द्वारा शुरू की गई senior citizen savings scheme में निवेश करने पर आपको फिक्स्ड डिपॉजिट स्कीम से भी ज्यादा ब्याज मिलता है। हाँ, post office senior citizen savings scheme के तहत निवेश पर आपको 8.2% ब्याज दर मिलती है। यदि कोई वयस्क इस स्कीम में निवेश करता है तो वह अच्छी खासी रकम प्राप्त कर सकता है। पोस्ट ऑफिस की अन्य योजनाएं भी काफी लाभकारी हैं। इस स्कीम में निवेश की शुरुआत मात्र 1000 रुपये से की जा सकती है और आपको 5 साल तक निवेश करना होता है। 8.20% तक आकर्षक ब्याज प्राप्त होगा। Post office senior citizen scheme में आपको 5 वर्षों तक निवेश करना होगा। इसके अतिरिक्त आप इस योजना में अधिकतम 30 लाख रुपए तक निवेश कर सकते हैं। ब्याज दरों की बात करें तो इस योजना के तहत निवेश करने पर आपको 8.20% ब्याज मिलता है। बैंक की एफडी की तुलना में यहाँ ब्याज अधिक मिलता है। Post office senior citizen savings scheme में निवेश करने पर निवेशकों को आयकर विभाग की धारा 80C के तहत टैक्स में छूट मिलती है। इसका मतलब है कि आपके द्वारा जमा की गई राशि पर मिलने वाला ब्याज टैक्स फ्री होता है। हालांकि इस योजना के अंतर्गत मिलने वाला ब्याज टैक्सेबल होता है। आप इस स्कीम में सिंगल अकाउंट के साथ साथ जॉइंट अकाउंट भी खोल सकते हैं। कौन खोल सकता है अकाउंट? पोस्ट ऑफिस की इस स्कीम में 60 वर्ष की आयु पूरी होने के बाद ही अकाउंट खोला जा सकता है। जो व्यक्ति VRS स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति योजना ले रहा है, वह 50 वर्ष की उम्र में ही अकाउंट खोल सकता है। यदि आप डिफेंस रक्षा विभाग से रिटायर हुए हैं और आपकी उम्र 50 से 60 साल के बीच है तो आप इस स्कीम में निवेश कर सकते हैं। हालांकि आपको रिटायरमेंट के एक महीने के भीतर निवेश करना होगा। यदि आप senior citizen savings scheme 2024 में निवेश करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको अपना अकाउंट खोलना होगा। इसके लिए आपको अपने नज़दीकी डाकघर में जाना होगा। वहां से फॉर्म प्राप्त करें और आवेदन पत्र में पूछी गई जानकारी भरें। इसके साथ ही आधार कार्ड, पैन कार्ड और पासपोर्ट साइज फोटो भी संलग्न करें।
इसके बाद जिस राशि का निवेश करना है उसका भुगतान करें। इस प्रकार आप इस योजना में अपना ऑफलाइन अकाउंट खोल सकते हैं। इतना जमा करें, मिलेंगे 42,30,000। अगर आप पोस्ट ऑफिस की स्कीम में पैसे निवेश करते हैं तो अधिकतम 30 लाख रुपए के निवेश पर SCSS calculator के अनुसार और 8.2% ब्याज दर के साथ 5 साल बाद आपको कुल 42,30,000 रुपए मिलेंगे। हालांकि ध्यान रखें कि आप अधिकतम 30 लाख रुपए से कम भी जमा कर सकते हैं, क्योंकि इस स्कीम में न्यूनतम राशि 1000 रुपये और अधिकतम राशि 30 लाख रुपए तक जमा की जा सकती है। यह थी आज की कंप्लीट वीडियो। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो आप इसको लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें और SK education channel को सब्सक्राइब करके रखें, ताकि जब भी कोई इस तरह का नया वीडियो अपलोड किया जाए तो आपको तुरंत सूचना प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।